हेलो फ्रेंड्स, ये J J J D D twenty nine P G T painting two thousand fourteen की ये question paper का मैं नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट कर रही हूँ। 126 क्वेश्चन नंबर 126, ऐसा कलाकार जिसने ज़्यादातर संस्थापन कला में काम किया हो। ठीक है, ए है जी एस खंडेराव, मारी समाचार, एल एन तल्लूर और टी सत्यपाल। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? C N L N Tallur. ये कर्नाटक के कलाकार थे। इन्होंने संस्थापन में सबसे ज़्यादा कलाकृतियाँ इन्होंने बनाई थी अपनी। तो इनका एक संस्थापन Art मैं शो करना चाहती हूँ जिससे आप लोग को थोड़ी लर्न करने में ज़्यादा इजी रहेगा। तो देखते हैं। यह है एल एन तल्लूर की थ्रेशोल्ड। ये एक संस्थापन है, इंस्टॉलेशन Art है जो गैलरी में उन्होंने प्रदर्शित किया था। तो आप देख सकते हैं थ्रेशोल्ड कितना बारीकी से इन्होंने अपना वर्क प्रेजेंट किया है इंस्टॉलेशन Art के थ्रू। ठीक है, एस एल एन तल्लूर ये कर्नाटक के कलाकार थे, संस्थापन कला में इन्होंने सबसे ज़्यादा काम किया है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 127, 2013 साल में कन्नड़ राज्योत्सव पुरस्कार पाने वाला कलाकार था। 2013 साल में कन्नड़ राज्योत्सव पुरस्कार पाने वाली कलाकार थी शीला गौड़। ये 1957 में बॉर्न थी और ये वेल्लूर की कलाकार थी। इन्होंने स्कूल ऑफ Art बैंगलोर से अपना डिप्लोमा किया, अरे Art की शिक्षा ली थी और डिप्लोमा इन्होंने विश्व भारती शांति निकेतन से किया था। इन्होंने इंस्टॉलेशन Art में ये एक मेन ख़ास तौर से ही इंस्टॉलेशन Artist के नाम से जानी जाती हैं। ठीक है, तो ये है उनका शीला गौड़ का बी होल्ड 2009 का इंस्टॉलेशन Art. शीला गौंड, शीला गौंड का ये इंस्टॉलेशन Art है। ठीक है, तो दोस्तों ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगा। तंजावुर चित्रकारी होती है। तंजावुर चित्रकारी एक पारंपरिक चित्रकारी होती है जिसमें लक्ष्मी, गणेश, कृष्ण इन सब चीज़ों की चित्रकारी की जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 129, बाटिक कला को इस पर किया जाता है। बाटिक कला को कपड़े पर किया जाता है। राइट आंसर is सी, कपड़ा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक्रेलिक पेंट है। एक्रेलिक पेंट क्या है? एक त्वरित सूखने वाला पेंट है। राइट आंसर is a, त्वरित सूखने वाला पेंट। श्री तत्वनिधि इनकी देन है। श्री तत्वनिधि मैसूर के राजा कृष्णराज वडेयर तृतीय की देन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 132, सफ़र का अंत जर्नीस एंड इनकी कृति है, चित्रकृति है। Journey's End Abanindranath Tagore, right answer is B, Abanindranath Tagore की कृति है, चित्रकृति है। अवनींद्रनाथ टैगोर की ये कृति मैं आपको शो कराऊंगी, देखिए इसको। ये है जर्नीस एंड, अवनींद्रनाथ टैगोर की जर्नीस एंड है, जो इन्होंने बहुत ही सुंदर तरीके से चित्रित किया है। ये बहुत ही सुंदर और बहुत ही वर्ल्ड फेमस इनकी पेंटिंग है अवनींद्रनाथ टैगोर की। तो ये रही जर्नीज एंड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। जहांगीर आर्ट गैलरी कहाँ स्थित है? जहांगीर आर्ट गैलरी मुंबई में स्थित है, ठीक है। किस प्रसिद्ध कलाकार ने 2010 में अपनी भारतीय राष्ट्रीयता त्याग दी थी? ये है M F Husain. M F Husain ने अपनी राष्ट्रीयता त्याग दी थी कब? 2010 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मुकुल चंद्र डे इसके लिए जाने जाते हैं। मुकुल चंद्र डे किसके लिए जाने जाते हैं? ड्राई पॉइंट ईचिंग के लिए जाने जाते हैं। इनको इंडिया का ग्राफिक Artist का पायनियर कहा जाता है। मतलब उसके स्टार्ट करने वाले जो इंडिया में सबसे पहले स्टार्ट किस किसको कहा जाता है? मुकुल चंद्र डे को। मुकुल चंद्र डे का बैकग्राउंड भी बहुत अच्छा था। उनके माता पिता और उनकी सिस्टर, उनके एक ब्रदर थे जो मनीषी डे थे, वो भी वेल नोन Artist थे। और उनकी टू सिस्टर्स थी अनुपूर्णा और रानी वेर अकॉम्प्लिस, ये भी एक बहुत बड़ी आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए जाने जाते थे, ठीक है। इनका मुकुल चंद्र डे का एक पेंटिंग दिखाऊंगी आप। ये है उनकी एक dry point etching painting Mukul Chandra Dey की, जो आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत है। इन्होंने ड्राई पॉइंट से ये कार्य किया है। ये उनके कुछ उन्होंने ग्राफिक के नीचे जो साइन भी किया हुआ है, ये काफ़ी खूबसूरत पेंटिंग उन्होंने बनाई थी ये ड्राई पॉइंट से मुकुल चंद्र डे ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एफ एन सूजा इस देश के नागरिक हैं। एफ एन सूजा भारत के नागरिक हैं। इन्हों इनका पूरा नाम है Francis Newton Souza. F N Souza, Francis Newton Souza progressive artist group के सदस्य थे। इनकी पेंटिंग एक हाल में ही इनकी एक पेंटिंग का नीलामी हुआ जो सफ्रोनेट आर्ट नेट के द्वारा नीलामी की गई, जिस जिसकी जिसकी प्राइस 8.12 करोड़ रुपीस वो किया गया, अनाउंस किया गया। तो ये बहुत बड़ी बात है इंडिया के कलाकार के लिए, ठीक है। F N Souza, Francis Newton Souza, जो ये पेंटिंग जो नीलामी हुई ये उनके बेटी के संग्रह से प्राप्त हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अश्व मुद्रण यह प्राचीन मुद्रण तकनीकी है जिसका प्रयोग इस पे होता है। अश्व मुद्रण, अश्व मुद्रण को इंग्लिश में लिथोग्राफी कहते हैं। इसका इंग्लिश वाला वर्जन दिखाती हूँ आपको, इसको कैसे लिखा है अश्व मुद्रण को। अश्व मुद्रण 137 question number. Lithography is an old painting technique technology. ये है from metal, from stone, from cloth, from wood. Right answer is B, from stone, ठीक है। राइट आंसर is B, पत्थर। अति यथार्थवाद सिद्धांत में क्या होता है? अति यथार्थवाद सिद्धांत में यथार्थवादी प्रतिमावली को अधिक महत्व दिया जाता है। ऐसा नहीं है, यथार्थवादी प्रतिमावली को अधिक महत्व तो दिया जाता है, बट उससे भी कहीं और उसमें चित्रित किया जाता है। परंपरावाद को अधिक महत्व दिया जाता है, प्योरों को अधिक महत्व दिया जाता है। राइट आंसर इज डी, स्वप्न और स्वैर कल्पना को अधिक महत्व दिया जाता है। इसका मैंने एक एग्जाम्पल अपने पिछले वीडियो में सल्वाडोर डॉली के बारे में बात करते हुए मैंने बताया था कि इन्होंने एक पेंटिंग बनाई थी the melting watch. The melting watch में इन्होंने वॉच को इस तरह से पिघलते हुए दिखाया था, ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे लग रहा है कि आ, कुछ आ, सारी चीज़ें जैसे लेदर की हैं मेल्ट हो रही हैं या किसी मोम की चीज़ों को हिट करके उसको आ, पिघला रहे हैं। इस तरीके से इन्होंने इस चित्र को बनाया हुआ है। तो स्वप्न और स्वर कल्पनाओं को अधिक महत्व दिया जाता था अति यथार्थवाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 139। के एच आरा। दोस्तों एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि जितने ही प्रमुख Artist हैं जैसे के एच आरा, एस एच रजा, सूजा और ये आपके मुकुल चंद्र डे, ये सारे आर्टिस्टों के बारे में इसमें दिया है। सारा कुछ आपका इंडियन हिस्ट्री से ही ज़्यादा कुछ है, कॉन्टेम्प्रेरी आर्टिस्टों से लिया है। तो ये चीज़ आप एक बार ध्यान दीजिएगा, सारे कॉन्टेम्प्रेरी आर्टिस्टों को एक बार रिवाइज़ कर लीजिएगा और सारे जो मूवमेंट हुए हैं प्रोग्रेसिव Artist ग्रुप, शिल्पी दिल्ली शिल्पी चक्र, ये सारे आपने अच्छे से याद कर लेना है इस Exam के लिए, ठीक है। तो चोला मंडल कल सॉरी के एच आरा, कृष्णा जी हौला जी आरा यहाँ से हैं। के एच आरा कहाँ से हैं? ये हैदराबाद से हैं, ठीक है। ये के एच आरा हैदराबाद से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चोल मंडल कलाकार का गांव कहाँ है? चोल मंडल कलाकार का गांव तमिलनाडु मद्रास में है, ठीक है। कृष्णा रेड्डी द्वारा आविष्कृत छापा बनाने की पद्धति को क्या कहते हैं? कृष्णा रेड्डी द्वारा आविष्कृत छापा पद्धति बनाने को बनाने की पद्धति को विस्कोसिटी कहते हैं। इसका एक चित्र मेरे पास मैंने संग्रह में अपने रखा है, मैं आपको दिखाती हूँ विस्कोसिटी कैसे दिखता है, ठीक है।
ये है कृष्णा रेड्डी की विस्कोसिटी पेंटिंग जो इस तरीके से दिखती है। इन्होंने अपने ग्राफिक पेंटिंग चित्रों में इस तरह से विस्कोसिटी में चित्रित किया है, जो वर्ल्ड फेमस रही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। केरल के कौन से बाल कलाकार की मृत्यु छः वर्ष की आयु में हुई? केरल के एडमंड थॉमस क्लिंट नामक कलाकार की मृत्यु छः वर्ष की आयु में हो गई। छः वर्ष की आयु मीन्स आप समझ सकते हैं छः वर्ष में जब आ, कोई कला कोई बच्चा अभी कला की चीज़ों को कुछ जानता ही नहीं है, ऐसे फ्री हैंड से लाइंस खींचता है, उस समय तक ही फेमस भी हो चुके थे और इनकी डेथ भी हो गई थी। तो एडमंड थॉमस क्लिंट के बारे में आप एक बार देख लीजिएगा, ये बहुत ही चर्चित टॉपिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 143 किस प्रकार की कला शैली केवल अल्पकालीन अवधि के लिए होती है? अभी हमने बात किया था इंस्टॉलेशन Art के बारे में, दो दो Artist ओं के बारे में बात किया था। तो इंस्टॉलेशन Art जो है ये अल्पकालीन अवधि के लिए होता है, क्योंकि उसको हम किसी चीज़ को वहाँ प्रेजेंट करते हैं, उसको एक नाम देते हैं, कई चीज़ों को मटेरियल इकट्ठा करके, और फिर उसके बाद उसको जब हम हटाते हैं तो वो चीज़ें फिर से निकल जाती हैं, वो हट जाती हैं। जब तक हम एग्जीबिट करते हैं उसको तब तक के लिए ही वो बनी होती है प्रॉपर रूप से, और अगर उसको हटाया तो फिर से वो वो ख़त्म हो जाती हैं। अगर स्कल्पचर या पेंटिंग कोई ऐसी चीज़ है जो बनी बनाई है और हम ले जाके एग्जीबिशन हॉल में हैंग कर देते हैं या शो प्रेजेंट करते हैं, तो वो सब चीज़ें तो वैसे के वैसे ही हमेशा बनी रहती हैं। बट इंस्टॉलेशन Art ऐसा होता है जो हम उसको वहाँ पे प्रेजेंट करते हैं और उसको फिर से निकाल देते हैं। तो इंस्टॉलेशन Art एक क्या होता है, अल्पकालीन अवधि के लिए होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 144, सेरीग्राफी इस प्रकार की मुद्रण तकनीकी है। ये सेरीग्राफी तकनीकी है। सेरीग्राफी का एक मैंने चित्र रखा है। सेरीग्राफी इस प्रकार की मुद्रण तकनीकी है, क्वेश्चन है। सेरीग्राफी स्टेंसिल पद्धति से छापा जाता है। देखा, इसमें एक डिज़ाइन बनी है जो फ्लावर फ्लावर, तो वो एक तरह से स्टेंसिल कट करके बनाया है और उसके ऊपर हम कलर का ड्रॉप डालते हैं। तो जो स्पेस ब्लैंक होता है जिस पे कोई भी जो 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 स्टेंसिल कट करके हम रखते हैं वहाँ पे ही वो कलर जाता है और नीचे के जो कपड़ा या जो भी चीज़ हम रखते हैं उस पर वो प्रिंट होता है। तो ये एक तरह से सेरीग्राफी जो है वो स्टेंसिल पद्धति से छापा बनाना प्रक्रिया कहा जाता है। तो इसका क्वेश्चन, सेरीग्राफी इस प्रकार की मुद्रण तकनीकी है। Right answer is A, stencil पद्धति से छापा बनाया जाता है सेरीग्राफी में। नेक्स्ट क्वेश्चन 149, 1950 में के एच कुलकर्णी के अगुवाई में दिल्ली में एक कलाकारों के समूह से इसे निधिबद्ध किया गया, इसको क्या कहेंगे? दिल्ली में के एच आरा के द्वारा कृष्णा श्यामा राव कुलकर्णी द्वारा 1950 में अगुवाई में दिल्ली में एक कलाकारों के समूह से इसे निधिबद्ध किया गया। ये था राइट आंसर इज़ बी शिल्पी चक्र। वैसे दिल्ली शिल्पी चक्र का जो स्थापना टाइम है वो 25 मार्च उन्नीस सौ उनचास है 1949 है। बट यहाँ क्वेश्चन है 1950 में के एच कुलकर्णी की अगुवाई में दिल्ली में एक कलाकारों के समूह तो ये दिल्ली शिल्पी चक्र हो सकता है। लेकिन स्थापना तो इसकी 25 मार्च उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। इसके जो सदस्य थे वो यामिनी राय थे, भवेश सान्याल थे, धनराज भगत थे, प्राणनाथ मागो, कंवल कृष्ण, देवयानी कृष्ण, जया अप्पा स्वामी और राम कुमार तथा रामेश्वर बरूटा थे। और इसके जो प्रमुख सदस्य थे वो कृष्णा श्यामा राव कुलकर्णी, के जी, के एच कुलकर्णी थे। तो राइट आंसर इज़ बी शिल्पी चक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैलाश नाथ मंदिर यहाँ स्थित है। क्वेश्चन है कैलाश नाथ मंदिर, बट इसका नाम होना चाहिए कैलाश मंदिर। कैलाश मंदिर ज़्यादातर ये महाराष्ट्र के एलोरा के जो सोलह नंबर गुफा है, राष्ट्रकूट राजवंश नरेश कृष्ण प्रथम द्वारा सात सौ सत्तावन से सात सौ तिरासी ईस्वी के बीच मध्य में निर्मित कराया गया था। ये औरंगाबाद ज़िले के एलोरा नामक गुफा में है, जिसकी सोलहवीं गुफा है ये कैलाश मंदिर जो महाराष्ट्र में स्थित है, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 147। रेम्ब्रांट द्वारा की गई एक प्रसिद्ध कलाकृति द थ्री ट्री एक है, क्या है? द थ्री ट्री एक नक्काशी है। यहाँ पे नक्काशी, लकड़ी पर नक्काशी, सेरीग्राफी, चित्रकला। चित्रकला नहीं है, सेरीग्राफी भी नहीं है और लकड़ी पे नक्काशी भी नहीं है। तो यहाँ ए है नक्काशी। नक्काशी को इंग्लिश में ईचिंग कहते हैं। इंग्लिश वाला वर्जन दिखाती हूँ इसका मैं आप लोग को। 147, one of the famous art work by Rembrandt, the three tree is an etching. First A है ईचिंग, ईचिंग इसको हिंदी में उन्होंने नक्काशी दे रखा है। तो दोस्तों एक बार इंग्लिश से हिंदी, एक बार हिंदी से इंग्लिश भी आप देख स्विच कर सकते हैं, जिससे आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो इसका मैं एक आपको फिगर दिखाती हूँ कि किस तरीके से द थ्री ट्री का इन्होंने बनाया है। ठीक है, ये है रेम्ब्रांट की द थ्री ट्री, ईचिंग माध्यम से बनाया है इन्होंने। ये इनकी बहुत ही सुंदर ईचिंग एक ग्राफिक प्रिंट था जो कि वर्ल्ड फेमस रहा है। ठीक है, रेम्ब्रांट ईचिंग के लिए फेमस भी थे और इनकी ये द थ्री ट्री ईचिंग पद्धति में बनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
हेले बीडू को पहले यह भी कहते थे, हेले बीडू को पहले विष्णुवर्धन बीडू भी कहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोमतेश्वर इसकी मूर्ति है। गोमतेश्वर किसकी मूर्ति है? बाहुबली की मूर्ति है। गोमतेश्वर बाहुबली जो प्रथम तीर्थंकर थे ऋषभ देव, उनके पुत्र थे बाहुबली। तो जैन धर्म से रिलेटेड है। ये दुनिया की सबसे ऊंची अखंड प्रतिमा है जो बाहुबली गोमतेश्वर, ये 56 फुट ऊंची गोमतेश्वर प्रतिमा है। ये एक ही, इसका एक प्रमुख विशेषता यह है कि एक ही पाषाण खंड से निर्मित है। कर्नाटक के मैसूर जिले में इंद्रगिरी नामक पहाड़ी पर स्थित है। इस प्रतिमा में शक्ति, साधुत्व, बल व सौंदर्य की भावनाओं का अद्भुत प्रदर्शन होता है। इनके पिता का नाम था ऋषभ देव, जो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे, और माता सुनंदा देवी थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राम कुमार भारत के सर्वश्रेष्ठ कलाकारों में से एक हैं और ज़्यादातर उनकी कृतियां हैं अमूर्त भूदृश्य में हैं। राइट आंसर इज ए, अमूर्त भूदृश्य। ये है राम कुमार, जो बैकग्राउंड में इन्होंने अमूर्त चित्रण चित्रित किया है। ये भारत के एक प्रमुख कलाकार थे जो जो मॉडर्न Artist के रूप में जाने जाते हैं। इनकी एक चित्र है, चित, इनकी एक श्रृंखला है, चित्र श्रृंखला जो बनारस के घाटों पे इन्होंने चित्रित की है, जो वर्ल्ड फेमस रही है। तो तो दोस्तों ये हमारा वीडियो फिनिश हो जाता है। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस मैंने अभी करा दिए सॉल्व, तो ध्यान से देखिएगा और अपने Exam की अच्छे से तैयारी करिएगा। इसको एक दो बार तीन बार आप सुनेंगे तो आपको चीज़ें लर्न हो जाएंगी, बहुत ऐसा टफ नहीं है। और मैंने विथ डिस्क्रिप्शन और विथ विथ फिगर आपको समझाया है, तो आपको ये लॉन्ग टर्म के लिए याद भी रहेगा। सो दोस्तों, thank you for watching my video and thanks a lot for giving me appreciation. Okay, thank you so much for watching my video and please subscribe my channel. Okay, thanks.